नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग august 2020 के सबसे MOST IMPORTANT CURRENT AFFAIRS को देखेंगे। और इसके पहले भी देखिए मैंने आपको जनवरी से लेके जुलाई मंथ के ऑलरेडी current affairs हमने बना दिया है। तो आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। और इसके साथ में जितने भी और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं current affairs के, तो उसका भी हमने कुछ वीडियो बनाया हुआ है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। और हमने अलग से इसका प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया है current affairs के लिए, तो आप लोग वहाँ से भी सारे वीडियो को देख सकते हैं। और आगे भी हम आपको हर मंथ का इसी तरीके से करंट अफेयर प्रोवाइड करते रहेंगे, तो आप लोग देखते चलना, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। जो भी एग्जाम्स आपके आने वाले हैं और जो भी एग्जाम्स आपके जैसे आपको देना है, तो उसमें आपको ज़रूर इनमें से ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो और इसके साथ में जो भी एग्जाम्स आपके होंगे, तो उसके पहले हम आपको current affairs का पूरा कंप्लीट नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिसमें कि सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ साथ मंथ वाइज करंट अफेयर भी आपका रहेगा। तो ये आपके काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो आप लोग इसको जरूर पढ़ के जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का जो करंट अफेयर है तो अगस्त महीने का। और यहाँ पे देखिए हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंटेंट लिया हुआ है, तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो पहला देखिए कि खेल मंत्री किरण रिजिजू ने राष्ट्रीय खेल और साहसिक पुरस्कारों की कितनी श्रेणियों में पुरस्कार राशि में भारी बढ़ोतरी की आधिकारिक घोषणा की है। तो देखिए हाल ही में खेल मंत्री किरण रिजिजू ने राष्ट्रीय खेल और साहसिक पुरस्कारों की जो सात श्रेणियां हुआ करते थे, तो उसमें से इन्होंने चार में जो है पुरस्कार की राशि में इन्होंने भारी बढ़ोतरी की आधिकारिक घोषणा की है। तो इसमें से देखिए चार आपके, तो जैसे इसका राइट आंसर आपका चार हो जाएगा कि इन्होंने जो है चार पुरस्कार की जो श्रेणियां होती है तो उसमें इन्होंने राशि बढ़ाई है। लेकिन इसमें से कौन-कौन से वो जैसे इन्होंने प्राइस इंक्रीज किया हुआ तो वो आप लोग याद रखना है यहाँ पे। पहला आपका है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, तो इसमें देखिए पहले जो है साढ़े सात लाख रुपए दी जाती थी, लेकिन इसकी राशि जो है अब बढ़ा के पच्चीस लाख कर दी गई है। और दूसरा आपका है अर्जुन पुरस्कार, तो अर्जुन पुरस्कार में देखिए पहले पाँच लाख रुपए दिए जाते इनाम के रूप में, लेकिन इसको बढ़ा के अब पंद्रह लाख कर दी गई है। और तीसरा आपका है द्रोणाचार्य अवार्ड है, तो द्रोणाचार्य अवार्ड में पहले देखिए इसमें जो है पाँच लाख रुपए दिए जाते थे, लेकिन इनमें जो है अब बढ़ा के इसको पंद्रह लाख कर दिए गए हैं। और इसके साथ साथ में जब आपका ध्यानचंद पुरस्कार की राशि जो है तो इसमें भी पाँच लाख से बढ़ा कर इसको दस लाख कर दी गई है। तो ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि भारत के इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी कि जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल होती है इंडिया का, तो इसका आयोजन किस राज्य में होगा? तो देखिए जो इक्यानवा जो, जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव होगा इंडिया का, तो ये जो है गोवा में आयोजित किए जाएँगे। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन ए आपका हो जाएगा यहाँ पे। और देखिए यह जो फिल्म जो महोत्सव होगा आपका, तो आधिकारिक रूप से यह डिजिटल मंचों पर फिल्में के साथ साथ थिएटर स्क्रीनिंग भी इसमें प्रदर्शित किए जाएँगे। फिर नेक्स्ट देखिए कि किसने कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में प्रतीक्षा नामक राज्य की पहली समुद्री एम्बुलेंस का उद्घाटन किया हुआ है।
तो देखिए केरल के जो मुख्यमंत्री पिनरई विजयन है तो इन्होंने ही जो है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में राज्य के पहली समुद्री एंबुलेंस प्रतीक्षा नामक इसका नाम रखा गया हुआ है, तो इससे जो है इनका शुभारंभ किया हुआ है। और देखिए यह जो विशेष नाव है तो यह समुद्र में जो भी मतलब संकट होंगे तो उसमें जो है बचाव अभियानों में और साथ साथ में जो मछुआरे जो होते हैं तो उनकी देखभाल के लिए ये जो है कार्य करेगा। तो इसका नाम आप लोग याद रखना, इसका रखा गया प्रतीक्षा रखा गया, जो कि यह पहली समुद्री एंबुलेंस है। अब इसमें देखिए ये जो है समुद्री एंबुलेंस जो है तो ये चौदह मील जो है प्रति घंटे की रफ्तार से ये चलने में सक्षम होगा और एंबुलेंस सेवा में चार बचाव गार्ड होंगे इसमें और साथ में पैरामेडिकल की भी एक स्टाफ की एक टीम होगी। नेक्स्ट देखिए national security challenge young scholar perspectives, तो ये पुस्तक है, तो इसको देखिए ये तो किसके द्वारा लिखा गया ये तो आपको पता नहीं है, लेकिन ये जो है ये किसको श्रद्धांजलि देते हुए पुस्तक लिखी गई है। तो देखिए यह जो पुस्तक है national security challenge young scholars perspective, तो ये जो है सेना प्रमुख जनरल एम नरवणे के द्वारा जो है ये विमोचन किया गया था। तो ये देखिए जो विश्वविद्यालय के जो छात्र रहती है उनके द्वारा ये लिखा गया हुआ है। लेकिन यह जो पुस्तक है तो यह देखिए श्रद्धांजलि दिया जाता है सैम मानेकशॉ के लिए। तो सैम मानेकशॉ जो थे तो ये भारत पाकिस्तान का जब हुआ था, वो युद्ध हुआ था, तो उस समय उसके ये महान रणनीतिकार हुआ करते थे, तो इन्हीं को जो श्रद्धांजलि देते हुए पुस्तक का विमोचन किया गया हुआ है। तो ये देखिए इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था बांग्लादेश को आज़ाद कराने के लिए सैम मानेकशॉ का, तो उन्हीं को ट्रिब्यूट के लिए जो है ये पुस्तक के जो है मतलब कि विमोचन किया गया है। फिर नेक्स्ट देखिए कि बचपन के दुख की कहानी द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग नामक उपन्यास किसने लिखा है। तो देखिए जो पुस्तक आपका है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग, तो यह पुस्तक जो है तो ये मरीके लुकास रिजनेवेल्ड के द्वारा ये लिखा गया है, तो ये आप लोग याद रखना। अब देखिए जो ये पुस्तक है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग, तो इसके लिए जो है तो लेखक जो इसके हैं मैरिके लुकास रिजनेवेल्ड, तो इनको जो है 2020 के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार इन्होंने ये प्राइज जीता हुआ है, इसके लिए प्राइज दी गई है। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। और इसमें आपके क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं आपसे, जैसे आपका दिया है कि मेन बुकर इंटरनेशनल प्राइज जो दिया गया तो वो किस पुस्तक के लिए दिया गया, तो ये आपका द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग आपका हो जाएगा। और साथ में इसके राइटर कौन, मतलब कि इसके उपन्यास के लेखक कौन है, तो ये भी आपके पूछा जाता है। तो दोनों तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं इसमें। अब यहाँ पे देखिए इसको हम आपको ट्रिक बताते हैं याद करने के लिए। अब जैसे इसमें आपका दिया हुआ है कि द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग जो कि आपका पुस्तक है किसके लिए, तो ये मतलब कि जो बचपन में जो भी दुख है तो उसकी कहानी इसमें दी गई है। तो अब इसके राइटर कौन है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है मैरी के लुकास रिजनेवेल्ड। अब देखिए कोई भी जैसे बचपन में कोई खेल खेलता था, बच्चे लोग खेलते थे, तो अब वो मान लीजिए कोई अब मार के लुका जाते थे, मार के बच्चे लोग लुका जाते थे, तो इससे क्या होता था कि जो और बच्चे थे तो उनको डिस्कम्फर्ट तो फील होगा ही होगा, और इवनिंग में ही खेल खेलते थे तो उनको दुख तो होगा ही इसके कारण से। तो बस आप लोग थोड़ा सा स्टोरी बना के इसको आप लोग याद कर सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए कि 600 टेस्ट विकेट लेने वाले इतिहास के पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो देखिए इंग्लैंड के जो इंग्लैंड के जो गेंदबाज है जेमी एंडरसन, तो इन्होंने जो है 25 अगस्त 2020 को 600 विकेट टेस्ट लेने का इतिहास बनाया था। तो इस तरह से ये ये दुनिया के मतलब ऐसे जो है पहले तेज गेंदबाज बन गए कि जिन्होंने 600 टेस्ट विकेट लिया हुआ है। यहाँ पे आपसे देखिए तेज गेंदबाज पूछा गया तो इस तरीके से ये सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बन गए हैं। लेकिन इसके पहले देखिए 800 विकेट के साथ जो है मुरलीधरन इस पे लिस्ट पे टॉप में है, लेकिन वो स्पिनर थे। और इसके बाद दूसरे नंबर पे है 708 विकेट के साथ शेन बॉन्ड और तीसरे नंबर पे है अनिल कुंबले जो कि इन्होंने 619 विकेट लिया, लेकिन ये तीनों के तीनों स्पिनर्स हैं। लेकिन यहाँ पे आपसे तेज गेंदबाज के बारे में पूछा गया था तो ये ऐसे पहले मतलब कि जो ये गेंदबाज है जिन्होंने 600 टेस्ट विकेट लिया हुआ है। तो आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से सुनना वहाँ पे और ध्यान से पढ़ना क्या पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर आपको जेमी एंडरसन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि निम्नलिखित में से किसने अफ्रीका को पोलियो से मुक्त घोषित किया, जो कि इस बीमारी को मिटाने के लिए एक लंबे अभियान में बड़ी उपलब्धि है इनकी। तो देखिए डब्ल्यू एच ओ ने इस बीमारी को मिटाने के लिए एक लंबे दशक के लिए मतलब इन्होंने एक वहाँ पे अभियान चलाया था पोलियो को वहाँ से जड़ से मुक्त करने के लिए, जड़ से हटाने के लिए। तो इसकी घोषणा जो डब्ल्यू एच ओ के जो अफ्रीकी के क्षेत्र के जो निर्देशक है डॉक्टर मत्सिदिसो मोइते, तो इन्होंने इसकी ऑफिशियली जो है घोषणा की थी। तो आपको देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि जैसे पोलियो मुक्त कौन सा कॉन्टिनेंट हुआ तो आपका अफ्रीका, लेकिन इसकी घोषणा किसने की थी? डब्ल्यू एच ओ ने की थी। तो इस तरीके से देखिए जो है यहाँ पे पिछले चार सालों में यहाँ पे कोई भी पोलियो की कोई केस रजिस्टर नहीं किए गए थे। तो इस तरीके से जो है अब ये पहले जैसे कि एक चेचक जो था मतलब कि वहाँ पे फैला हुआ था, तो वो जैसे पहले ही इसको डिक्लेयर कर दिया गया कि वो ख़त्म हो चुका है, तो अब पोलियो भी इस लिस्ट में शामिल हो चुका है। नेक्स्ट देखिए किस राज्य की अभिलाष नामक लॉकडाउन पर आधारित एक लघु फिल्म को सर्वश्रेष्ठ सामाजिक संदेश फिल्म श्रेणी में Bengal lockdown online film festival में एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। तो देखिए लॉकडाउन लॉकडाउन पर आधारित जो फिल्म है तो उसका नाम आपका अभिलाष है, तो ये आप लोग याद रखना। तो यह जो फिल्म है तो ये ओडिशा में बनाई गई थी, तो ओडिशा की ये फिल्म आपका है। तो ये जो है लॉकडाउन पर आधारित फिल्म बनाई गई है जिसका नाम अभिलाष आपका है। तो ये देखिए ये जो बंगाल में जैसे Bengal lockdown online film festival जहाँ ऑर्गेनाइज किए गए थे तो उसमें जो है इसको एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला हुआ है, तो आप लोग इसको याद रखना। और इसमें देखिए जैसे कि इसमें प्रतियोगिता जो हुआ था तो इसमें 20 देशों में से केवल 50 फिल्मों को ही जो आधारित तौर पर इसमें नामांकित किए गए थे, तो उसमें इसमें उन्होंने जो है अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। नेक्स्ट देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने ICC cricket hall of fame में खेल के कितने सेवानिवृत्त महान खिलाड़ियों को शामिल किया है। तो देखिए आईसीसी ने क्रिकेट हॉल ऑफ फेम के खेल में इस बार जो है तीन खिलाड़ी को इसमें शामिल किया हुआ है। तो ये कौन कौन सा है तो ये आप लोग याद रखना। तो पहला देखिए जैक्स कालिस है जो कि ये साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर थे पहले। फिर उसके बाद दूसरा है लिस्टा स्टेलथेकर जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, और तीसरे हैं जहीर अब्बास है, ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। तो देखिए तीन लोगों को दिया मतलब कि क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है इस बार, लेकिन नाम आपसे पूछे आते हैं तो ये आप लोग तीनों को याद रखना।
नेक्स्ट देखिए कि कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच बल, बलदीप निंगथौजम ने एक मोबाइल गेम कोरोबोई विकसित किया हुआ है, तो वह निम्न में से किस शहर से है? तो देखिए इम्फाल के कक्षा नाइन के एक छात्र हैं बलदीप निंगथौजम, तो इन्होंने जो है कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच एक मोबाइल गेम कोरोबोई को विकसित किया हुआ है। तो देखिए ये जो है कोविड मतलब कि जो भी दिशा निर्देश होते हैं तो उसी पे आधारित ये गेम है। तो अब आपको जो है ये एंड्रॉयड में भी आपको ये अवेलेबल मिलेगा ये गेम्स। तो इसमें देखिए कोरोबोई जो खेल आपका है तो इसमें जैसे भारत का एक लड़का है जो फंसा हुआ रहता है और वो घर वापस जाना चाहता है, तो इसमें इस तरीके से गेम आपके डिजाइन किया गया है कि इसमें जो है ये एक मास्क पहनता है और अपने लक्ष्य की ओर ये दौड़ता है। तो यात्रा के दौरान ये जैसे जितना भी अंक अर्जित करेगा तो वो आपको पॉइंट्स में दिखाएगा। तो ये जो है पूरी तरीके से जैसे कि आपका ये कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच मतलब उसी तरीके से बनाई गई है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, तो ये आप लोग याद रखना। इसमें क्वेश्चन आपको ये पूछेगा कि जैसे मोबाइल गेम जो बनाया गया तो उसका नाम क्या है, तो उसका है कोरोबोई है। फिर नेक्स्ट देखिए कि 2020 के शिक्षक के राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो देखिए लद्दाख के एक सरकारी स्कूल के शिक्षक को जो है ये सोनम ग्यालेट्स है, तो इनको ही जो है राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया हुआ है। तो बस आपको नाम याद रखना है यहाँ पे सोनम ग्यालेट्स है। तो ये जो है लद्दाख के एक सरकारी स्कूल के ये शिक्षक। नेक्स्ट देखिए कि नुआखाई निम्नलिखित में से किस राज्य का वार्षिक फल उत्सव है? तो देखिए जो नुआखाई है तो ये ओडिशा में एक वार्षिक फल उत्सव है जिसे मौसम के नए चावल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। तो नुआखाई जो होती है आपको ओडिशा में मनाया जाता है, तो ये आप लोग याद रखना। और ये जो है एक फसल उत्सव है। नेक्स्ट देखिए सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए जो सद्भावना पुरस्कार सद्भावना दिवस है तो यह जो है हर साल पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की याद में हर साल 20 अगस्त को यह मनाया जाता है। तो ये डेट आप लोग याद रखना। और ये किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो पूर्व जो प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, तो उन्हीं की याद में हम लोग मनाते हैं। सद्भावना का अर्थ होता है दया भाव और अच्छी भावना होना। तो देखिए जो राजीव गांधी थे तो ये छठे और सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री थे, तो उनके जन्मदिन को ही चिन्हित करने के लिए यह दिन मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए कि छत्तीसगढ़ को स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के अनुसार देश का सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। तो इसमें पूछा गया कि विभिन्न श्रेणियों में से इसने कितने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किए हुए हैं। तो देखिए इस बार का जो स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 जो जारी किया गया था तो इसमें से जो है छत्तीसगढ़ जो है छत्तीसगढ़ जो है तो ये देश का सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया हुआ है। तो इसमें देखिए इन्होंने पूरे कैटेगरी में से चौदह पुरस्कार इसने प्राप्त किया हुआ है। तो इस, इससे, इसी चलते जो है तो ये देश का पहला स्वच्छ राज्य बन चुका है। तो राइट आंसर इसका अब देखिए क्या ऑप्शन सी आपका हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ से और भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, जैसे स्वच्छता सर्वेक्षण आपका होता है तो इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो आपका रहता है कि किस राज्य ने टॉप किया, तो वो आपका छत्तीसगढ़ हो जाएगा। तो कितना श्रेणी में इसने पुरस्कार जीता तो आपका टोटल फोर्टीन हो जाएगा। अब यहाँ पे आता है कि सबसे क्लीनेस्ट सिटी कौन सा रहा इस बार का, तो वो है आपका इंदौर, जो कि नंबर वन पे रहा। और ये बहुत बार मतलब कि लगातार जो है ये तीन चार बार ये लगातार फर्स्ट नंबर पे रहा है इंदौर। तो सबसे जो स्वच्छ शहर है 2020 के रैंकिंग के अकॉर्डिंग तो यह है इंदौर आपका है, जो कि मध्य प्रदेश का ये हिस्सा है। फिर दूसरा आपका सूरत है जो कि गुजरात का है, और तीसरा है नवी मुंबई जो कि ये महाराष्ट्र का है। तो इन तीनों को आप लोग टॉप थ्री याद रखना है एटलीस्ट। नेक्स्ट देखिए कि इंदिरा रसोई योजना के तहत राजस्थान सरकार ने कितने रुपए में भोजन उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखी है। तो देखिए राजस्थान की जो सरकार है तो इन्होंने जो है राजीव गांधी की छिहत्तरवीं जयंती पर इंदिरा गांधी रसोई योजना की शुरुआत की थी। तो इसमें देखिए जो है लोगों को आठ रुपये में मामूली रेट पर जो है भोजन उपलब्ध कराई जाएगी। तो इसमें देखिए जो दो सौ तेरह जो शहर होंगे तो उसमें से तीन सौ अंठावन जो वार्ड होंगे तो वहाँ पे रसोई के साथ साथ राजस्थान सरकार रोजाना सुबह आठ बजे से लेके दोपहर एक बजे तक और शाम के पाँच बजे से आठ बजे तक भोजन उपलब्ध कराएगी। तो आप लोग ये याद रखना ही, जैसे आपका दिया हुआ है इंदिरा रसोई योजना तो ये किसके लिए है, तो ये आपको भोजन से रिलेटेड आपका है, भोजन उपलब्ध कराना है। तो इसमें कितना रेट रखा गया तो वो आपका है आठ रुपये है। नेक्स्ट देखिए कि world book of records London द्वारा स्टार 2020 सर्टिफिकेट किसे दिया गया है। तो देखिए सोलापुर आधारित सामाजिक कार्यकर्ता गणेश विलास लेंगरे को world book of record London द्वारा स्टार 2020 सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया हुआ है। और देखिए 2018 में यह स्थापित किया गया था यह संगठन। तो ये जो है मानवता और सार्वभौमिक शांति के लिए ये बहुत सारे उत्कृष्ट योगदान ये कर चुका है। और अभी जैसे लॉकडाउन जो जारी किया गया था तो इसमें इन्होंने जो है जरूरतमंदों को बहुत सारे मदद पहुंचाई थी। तो उनके जो प्रयास थे तो उनकी सराहना करते हुए गणेश लेंगरे को तो इनको जो है स्टार 2020 इस साइंटेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया हुआ है। फिर नेक्स्ट देखिए कि पंडित जसराज का निधन हो गया है तो उन्हें निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो देखिए हाल ही में पंडित जसराज का निधन हो गया था, तो यह जो है इनको तीनों पुरस्कार सम्मानित किए जा चुके हैं, जिसमें क्या आपका पद्मश्री है, पद्म भूषण है और पद्म विभूषण है। तो इन तीनों से इनको नवाजा जा चुका है। तो इसलिए आपका क्या वन टू थ्री सभी आपका हो जाएगा। तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके इससे ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो पंडित जसराज थी इनका रिलेशन किससे, किस फील्ड से है। तो यह जो है यह भारतीय शास्त्रीय गायक है, यानी कि इंडियन वोकलिस्ट प्लेयर है ये। तो ये आप लोग याद रखना। और ये देखिए ये जो है अस्सी साल से भी अधिक इनका जो संगीतमय जो कैरियर रहा था, तो इनमें इनको इन तीनों पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये। नेक्स्ट देखिए कि सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ है, तो इसके महानिदेशक यानी कि जो डायरेक्टर जनरल है, तो इनको कौन नियुक्त, किसे नियुक्त किया गया है। तो देखिए राकेश अस्थाना को ये जो गुजरात कैडर के आईपीएस अधिकारी है, तो इनको ही है सीमा सुरक्षा का, सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया हुआ है। और यह जो है इकतीस जुलाई 2021 तक इस पोस्ट में बने रहेंगे।
फिर नेक्स्ट देखिए कि भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा घाट पुल यानी कि जो पियर ब्रिज है तो इसका निर्माण कर रहा है। तो देखिए भारतीय रेलवे जो है तो मणिपुर में दुनिया का सबसे लंबा घाट पुल का निर्माण कर रहा है। और देखिए यह जो पुल है तो ये इजई नदी के पार जो पुल बनाया जा रहा है आपका, तो यह जो देखिए इसकी ऊंचाई जो होगी तो यह घाट की ऊंचाई जो मतलब है तो 141 मीटर इसकी होगी। तो यह यूरोप में अभी देखिए एक सौ उनचालीस मीटर का जो वहाँ पे पुल है, मतलब कि जो उसकी ऊंचाई एक सौ उनचालीस मीटर है, तो उसको भी ये क्रॉस कर जाएगा। तो इस तरीके से यह दुनिया का ये सबसे लंबा घाट पुल हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि निम्नलिखित में से कौन ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिलाओं का प्रतीक बनाकर भारत का पहला शहर बन गया है। तो देखिए ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिलाओं का प्रतीक बनाकर मुंबई जो है यह भारत का पहला ऐसा शहर बन गया है। तो यहाँ पे देखिए जो बीएमसी है तो यहाँ पे इन्होंने जो है ऐसे ट्रैफिक सिग्नल लगाए हैं जहाँ पे जो है फीमेल प्रतीक को यहाँ पे त्रिकोणीय फ्रैक में दर्शाए गए हैं, जो कि ये पुरुषों के डिफॉल्ट जो प्रतिनिधित्व होता है तो उससे ये अलग है। अब देखिए जो साइनेज पे एक सरल विचार के साथ यह जो है लैंगिक समानता को सुनिश्चित करता है, तो ये रिकॉर्ड बन गया है एक तरीके से, पहला शहर बन गया आपका है कि जिसने जो है ट्रैफिक सिग्नल पे और साइनेज पे महिलाओं का प्रतीक बनाया है, तो ये मुंबई आपका है। नेक्स्ट देखिए कि निम्नलिखित में से किसने एक जापानी स्वामित्व वाले जहाज के द्वारा अप अपतटीय भाग में कई टन ईंधन गिराने के बाद वहां पे जो है पर्यावरण आपातकाल यानी कि जो एनवायरमेंटल इमरजेंसी की स्थिति घोषित की है। तो देखिए मॉरिशस है, इन्होंने जो है जापान के एक स्वामित्व वाले जो जहाज थे तो उनके द्वारा जो ऑफशोर में यहाँ पे इन्होंने कई टन जो है ईंधन गिरा दिए थे। तो इसके बाद से इन्होंने जो है यहाँ पे जो है पर्यावरणीय आपातकाल यानी कि जो इन्वायरमेंटल इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। तो किसने किया, तो ये मॉरिशस आपका हो जाएगा ये, तो ये आप लोग याद रखना। और इन्होंने जो है इसको पर्यावरण को जैसे खतरा बताते हुए इन्होंने जो है इस पर बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील मुद्दा बताया था। नेक्स्ट देखिए कि किसने लॉकडाउन के दौरान राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई द्वारा लिखा गया कविताओं का एक संग्रह कोरोना कविता काल का विमोचन किया। तो देखिए मिजोरम के जो मुख्यमंत्री है जोरमथांगा, तो इन्होंने ही है कि लॉकडाउन के दौरान राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई के द्वारा जो लिखा गया कविता जो था एक संग्रह था इनका कोरोना कविता काल, तो इनका विमोचन जो है इन्होंने किया था। नेक्स्ट देखिए कि आईएनएक्स समूह निम्नलिखित में से किस खेल के लिए भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक होगा यानी कि ऑफिशियल स्पॉन्सर होगा। तो देखिए जो आयोनिक समूह है तो ये टोक्यो में जो ओलंपिक खेले जाएंगे 2021 में, तो उसके लिए जो है ये भारतीय टीम का ये आधिकारिक प्रायोजक होगा। अब देखिए जो टोक्यो ओलंपिक था तो ये जैसे कि 2020 में ऑर्गेनाइज होना था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते जो है इसको स्थगित कर दिया गया था। और यह जो है अब ये 23 जुलाई से लेकर 8 अगस्त के बीच में 2021 में ये जो है फिर से टोक्यो में ही आयोजित किए जाएंगे। तो ये उसी का ऑफिशियल स्पॉन्सर होगा इंडिया की तरफ से।
नेक्स्ट देखिए कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अगस्त 2020 में रक्षा कर्मियों के लिए कितने वीरता पुरस्कारों को मंजूरी दी है? तो देखिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नौ शौर्य चक्र सहित रक्षा कर्मियों के लिए चौरासी वीरता पुरस्कारों को मंजूरी दी है। नेक्स्ट देखिए कि व्लादिमीर पुतिन, जो कि ये रसिया के राष्ट्रपति है तो इन्होंने घोषणा की है कि जैसे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को जो है नियामक मंजूरी देने वाले ये दुनिया का ऐसे पहला देश बन गया है। तो आपको बताने कि निम्नलिखित में से किसने इस वैक्सीन को विकसित किया हुआ है? तो देखिए, रसिया के जो राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन तो इन्होंने घोषणा की थी कि रसिया जो है तो वो मानव परीक्षण के दो महीने से भी कम समय में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को नियामक मंजूरी देने वाले वे दुनिया का पहला देश बन गया है। और देखिए, यह जो वैक्सीन जो डेवलप किया गया तो यह मॉस्को में स्थित गैमालिया संस्थान के द्वारा, यानी जो गैमालिया इंस्टीट्यूट है तो उसके द्वारा जो है ये विकसित की गई है। और देखिए, यह जो वैक्सीन डेवलप की गई है तो यह प्रभावी रूप से काम भी करता है और साथ में यह मजबूत प्रतिरक्षा भी बनाता है और साथ में जितने भी आवश्यक जो भी जांच होते हैं तो उन सभी को यह पार कर चुका है। तो ये आप लोग याद रखना, वैक्सीन जैसे रसिया ने सबसे पहले डेवलप किया हुआ वैक्सीन इसका, और कौन सा जो संस्थान है जिसने डेवलप किया तो आपका गैमालिया इंस्टीट्यूट है। फिर नेक्स्ट देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 2020 का विषय क्या है? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस जो है तो यह हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है। तो देखिए, जब भी मनाया जाता है तो उसके कोई ना कोई एक थीम रहती है, यानी कि विषय वस्तु रहती है। तो इस बार का जो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस जो मनाया गया था, इस बार का जो थीम था इसका, तो वो है youth engagement for global action. तो ये आप लोग याद रखना है इसको। और इसका देखिए थीम भी याद रखना काफ़ी आसान है। अब जैसे देखिए क्या है कि ग्लोबल है, तो दुनिया में देखिए अभी क्या है कि बहुत सारे समस्याएं चल रही है, तो जब तक यूथ अगर इंगेजमेंट नहीं करेंगे, जितने भी ग्लोबल में मतलब कि दुनिया में जो भी स्टेप्स या जो भी घटनाएं हो रहे हैं, तो उनके ऊपर में अगर वो एक्शन नहीं लेंगे तो कैसे चेंजेस होगा। तो आप लोग इसको आसानी से जो है याद कर सकते हैं इसकी विषय वस्तु को। और ये कब मनाया जाता है, तो ये हर साल बारह अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए कि निम्नलिखित में से किसने अमेजिंग अयोध्या नामक पुस्तक प्रकाशित की है? तो देखिए, जो अमेजिंग अयोध्या नामक पुस्तक जो है तो इसका प्रकाशन जो है तो ब्लूम्सबेरी ने की हुई है, लेकिन इस पुस्तक को लिखा गया है नीना राय के द्वारा, तो ये भी आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र यानी कि स्नो लियोपार्ड कंजर्वेशन सेंटर जो है ये किस राज्य में खोला जाएगा? तो देखिए, भारत का पहला जो हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र जो है तो यह उत्तराखंड में खोला जाएगा, तो ये आप लोग याद रखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। नेक्स्ट देखिए कि आईसीसी के अनुसार कोविड नाइन्टीन के कारण स्थगित हुआ आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 को किस वर्ष में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा?
तो देखिए जो आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप जो जो कि पुरुष का होना था 2020 का ऑस्ट्रेलिया में, तो इसको जो है कोविड नाइन्टीन के चलते इसको स्थगित कर दिया गया है। अब इसको जो है 2022 में ऑस्ट्रेलिया में आयोजन किया जाएँगे। अब देखिए जो आईसीसी 2021 का है तो वो इंडिया में कराए जाएँगे, तो ये भी आप लोग याद रखना। और इस बार जैसे कि 2020 में ये होना था आईसीसी टी ट्वेंटी जो मेंस का जो होना क्रिकेट वर्ल्ड कप था, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन को स्थगित करके इसको 2021 में पहले घोषणा की गई थी, लेकिन बाद में फिर इसको रीशेड्यूल किया गया। अब इसको 2022 में कराए जाएँगे ऑस्ट्रेलिया में, और 21 में जो है ये भारत में कराए जाएँगे, तो ये आप लोग याद रखना इसको। नेक्स्ट देखिए कि 1971 में देश के स्वतंत्रता संग, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान शहीद हुए भारतीय सैनिकों के लिए कौन सा देश जो है स्मारक का निर्माण करेगा? तो देखिए बांग्लादेश जो है तो 1971 में देश के जो स्वतंत्रता संग्राम जो हुई थी तो उसके दौरान जितने भी भारतीय सैनिक शहीद हुए थे तो उसके लिए बांग्लादेश स्मारक का निर्माण करेगा। नेक्स्ट देखिए कि प्रोफेसर प्रदीप कुमार जोशी को यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, तो आपको बताना है कि वह किसकी जगह लेंगे ये। तो देखिए यूपीएससी का नए चेयरमैन का भी अपॉइंटमेंट की गई है, तो जिसमें कि प्रदीप कुमार जोशी को बनाया गया है। तो इसके पहले जो अध्यक्ष थे इसके, तो वो थे अरविंद सक्सेना, तो इनकी जगह जो है आप प्रदीप कुमार जोशी लेंगे। तो ये अपॉइंटमेंट आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि किस देश ने तजाकिस्तान को कर्जग्रस्त कर दिया है, यानी कि उसको पूरे तरीके से डेप्ट ट्रैप में डाल दिया है, और उस और उसकी जितनी भी भूमि है तो उसका जो है 45% पे वो दावा कर रहा है कि ये मेरा है। तो देखिए चाइना ने तजाकिस्तान को कर्जग्रस्त कर दिया है और उसके जितने भी भूमि है तो उसका 45% हिस्से पे अपना वो दावा कर रहा है। और देखिए जो चाइना है तो इसने तजाकिस्तान के जो पामीर क्षेत्र हैं उसके, तो वो उस पर वो दावा कर रहा है। और तजाकिस्तान के जितने भी देखिए क्षेत्र हैं तो 45% ये इसका आता है, तो वो जो है पामीर क्षेत्र जो इसका है तो वो पूरी तरीके से 45% वो हिस्सा में आता है तजाकिस्तान का। तो आप लोग देखिए मैप में देख लेना तजाकिस्तान कहाँ पे है, और इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ आपके हैं, जैसे कि इसका कैपिटल दुशानबे है, तो इन सारे चीज़ आपसे पूछे जा सकते हैं। और साथ साथ में आपसे देखिए मुद्रा भी आपसे पूछा जा सकता है यहाँ पे इसका, तो वो सारा कुछ जो है आप लोग देख लेना इसका, क्योंकि ये जो भी रिसेंट न्यूज़ में रहते हैं तो वो आपसे पूछे जाते हैं यहाँ पे। अब देखिए जो बीजिंग ने ये एक ऐतिहासिक संशोधन बात यहाँ पे इन्होंने जो है पास किया था, तो इसी के साथ इन्होंने शुरुआत किया है कि इसका हिस्सा जो है मतलब 45% जो हिस्सा है तो वो तजाकिस्तान का जो भी है तो वो चाइना के चाइना के अंडर में वो आ जाएगा, मतलब जितना भी कर्ज इन्होंने लिया हुआ है उसके बेसिस पे, तो ये चाइना का दावा है अपना। फिर नेक्स्ट देखिए कि देश की पहली किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन या फिर जो किसान रेल है, तो ये अगस्त 2020 में इसकी शुरुआत की गई थी। तो इसमें आपको बताना है कि इसने जो है किन राज्यों के बीच सामग्री पहुंचाई थी।
तो देखिए देश का पहला किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन या फिर जो किसान रेल है तो यह सात अगस्त 2020 को शुरू की गई थी। तो इसने देखिए महाराष्ट्र के देवलाली और बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन है तो इसके बीच में जो सामग्री का इसने परिवहन किया था। तो ये महाराष्ट्र और बिहार के बीच में जो है इसने जो है सामान पहुंचाई थी। तो ये आप लोग याद रखना। और देखिए इसके साथ साथ जो है तो किसान जो मतलब कि ये जो बनाया गया किसान रेल जो बनाया गया है तो इसमें फलों और सब्जियों को भी ये ट्रेन जो है ले जाएगा और ये बहुत सारे स्टेशन पर भी रुकेगी और रुकेगा और वहाँ पे जो है ये सारी जितनी फल सब्जियाँ होंगी तो उसको ये वितरित करेगा। तो किसान रेल की शुरुआत जो है रेलवे का मतलब लक्ष्य है इसके साथ में कि किसान की आय को बढ़ाना। नेक्स्ट देखिए कि भारत के अगले नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं हम लोग, जिसका इंग्लिश में मतलब होता है कंप्यूटर ऑडिटर जनरल, तो के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए जो पुस्तक स्वच्छ भारत रेवोल्यूशन है तो यह परमेश्वरन अय्यर के द्वारा संपादन किया गया हुआ है और इसको जो है हिंदी में अनुवाद किया गया और इसे एक स्वच्छ भारत क्रांति के रूप में प्रकाशित किया गया है। तो ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि इयन मॉर्गन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक छक्के लगाने वाले कप्तान बन गए हैं। तो आपको बताना है कि वो निम्नलिखित में से किस देश से हैं। तो देखिए जो इयन मॉर्गन है जो कि ये इंग्लैंड के इंग्लैंड क्रिकेट टीम के ये कैप्टन है, तो ये जो है भारत के जो पूर्व कप्तान थे एम एस धोनी, तो उनके जो जैसे 2011 को जो छक्के का रिकॉर्ड था तो उसको जो है इन्होंने तोड़ दिया है। और इसके साथ साथ इस और इसके साथ ही ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्का लगाने वाले ये कप्तान बन गए हैं। तो ये इयन मॉर्गन को, कौन से देश से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। तो ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि सियासत में सदस्यता नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो देखिए जो पुस्तक सियासत में सदस्यता जो है तो यह बिहार के जो चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, तो उनके द्वारा इसको विमोचन किया गया हुआ है। और इसमें देखिए जो पुस्तक आपका है तो यह जो है जो भी मतलब इसका राइटर है, तो इसका राइटर भी आप लोग नाम याद रखना, बिहार के जो विधानसभा अध्यक्ष है विजय कुमार चौधरी, तो उनकी यह पुस्तक है, तो उन्हीं को इन्होंने जो है विमोचन किया हुआ है। और इसमें देखिए उनके जो भी जीवन यात्रा के बारे में और बहुत सारे ऐसे चीज़ है कि जो संकलन किया गया हुआ है इसमें, तो इसी का विमोचन जो है बिहार के जो सीएम है नीतीश कुमार ने किया हुआ है। नेक्स्ट देखिए कि दिसंबर 2020 में होने वाली महिला विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप कहाँ आयोजित होनी है? तो देखिए जो महिला विश्व टीम स्क्वैश चैंपियनशिप 2020 का आयोजन जो है तो यह मलेशिया में किए जाएंगे और यह जो है 15 से लेकर 20 दिसंबर के बीच में किया जाएगा। लेकिन भारत जो है इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। इन्होंने ये रीज़न दिया था कि जितने भी खिलाड़ियाँ जितने भी जितने भी खिलाड़ी जो हैं तो उनके पास पर्याप्त समय नहीं रहा कि वो तैयारी कर सके, तो यही रीज़न देते हुए उन्होंने जो है इसमें से अपना नाम वापस ले लिया है। बट ये आपसे पूछे जा सकते हैं कि ये कहाँ पे आयोजन किए जाएंगे, तो ये मलेशिया में किए जाएंगे, तो ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट देखिए कि तारों और ग्रहों के रूप में बारे में रहस्य की खोज में पृथ्वी के समताप मंडल के किनारे पर एक विशाल गुब्बारा भेजने की निम्नलिखित में से किसकी ये योजना है?
तो देखिए नासा जो है तो इन्होंने एक योजना बनाई है कि ये जो है एक विशाल गुब्बारा ये भेजेंगे, जिससे कि जितने भी ग्रह हैं और जो भी तारे हैं तो उनका जैसे किस तरीके से वो बने हुए हैं तो उसका रहस्य के बारे में यह खोज करेगा। तो ये आप लोग याद रखना, ये नासा के जो है ये भेजने का ये जो है इनकी योजना है। नेक्स्ट देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला फरवरी जून 2020 की अवधि में सरकारी थिंक टैंक नीति आयोग द्वारा सूचीबद्ध महत्वाकांक्षी जिलों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो देखिए जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जो इनिशिएटिव है तो ये नीति आयोग के द्वारा ये जारी की जाती है। तो इस बार जो फरवरी से लेकर जून महीने तक की जो अवधि थी तो इसमें जो ये आंकड़ा जो जारी की गई थी तो इस लिस्ट में छत्तीसगढ़ का जो बीजापुर शहर है तो इसने टॉप किया था। नेक्स्ट देखिए कि किस देश ने भूमिगत बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि अंडरग्राउंड बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की है। तो देखिए ईरान के जो पैरामिलिट्री रेवोल्यूशनरी गार्ड जो है तो इन्होंने ही भूमिगत बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की है। तो ये आप लोग याद रखने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। नेक्स्ट देखिए कि शिकागो विश्वविद्यालय के ऊर्जा नीति संस्थान द्वारा मूल्यांकन के अनुसार कौन सा देश विश्व में सबसे अधिक प्रदूषित है? तो देखिए शिकागो विश्वविद्यालय के जो ऊर्जा नीति संस्थान है तो इसके द्वारा बांग्लादेश जो है तो ये विश्व का सबसे अधिक प्रदूषित देश है। तो ये आप लोग इसको याद रखना। और इस लिस्ट में देखिए भारत जो है तो ये दूसरे नंबर पर है बांग्लादेश के बाद। तो ये भी आप लोग याद रखना, इंडिया का भी आपसे पूछे जा सकते हैं आपसे। नेक्स्ट देखिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए हार्दिक सतीश चंद्र शाह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के निजी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया हुआ है। और ये देखिए ये गुजरात कैडर के 2010 के बैच के आईएएस अधिकारी है। तो ये इनको नियुक्त किया गया है प्रधानमंत्री जी का निजी सचिव के रूप में। तो यहाँ पे देखिए जितने भी आपके इंपॉर्टेंट current affairs थे आपके अगस्त महीने के, तो वो हमने पूरा यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो आपको कैसा लगा ये current affairs के जो भी हमने इंक्लूड किया है, तो ये आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। और इसी तरीके से देखिए हम आपको आगे भी हर महीने के करंट अफेयर आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। और जितने भी प्रीवियस मंथ के जो आपके current affairs है, जैसे जनवरी से लेके आपका जुलाई तक का, तो उसका हमने ऑलरेडी बना दिया है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप लोग उन सारे मंथ का करंट अफेयर आप लोग देख सकते हैं। आपको जो है एग्जाम्स में ये ज़रूर आपको हेल्प करेंगे। इसमें हमने वो बहुत सारे जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जो भी इवेंट्स हुए हैं, तो वही इसमें हमने इंक्लूड किया हुआ है। और जो भी एग्जाम्स होंगे तो आपको हम एग्जाम से पहले जो भी एग्जाम्स होंगे तो हम आपको करंट अफेयर पूरा प्रोवाइड कर देंगे, उस एग्जाम से रिलेवेंट जो पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, यदि आपका और कोई जैसे रिस्पॉन्स रहता है, कोई क्वेरी रहता है, तो आप लोग कमेंट कर देना, हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।